Hi guys, hello बच्चे पार्टी, कैसे हो आप सब लोग? I hope सभी बच्चे काफी अच्छे होंगे। My dear students, मैं Vinod Kumar बहल आप सभी बच्चों का हमारे इस क्लास में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। Welcome और welcome back to this channel. आज क्या करने वाले हैं, लास्ट क्लास में पहले बता दूं ये वीडियो कौन से बच्चों के लिए, ये C B S E two zero two four preparing, मतलब जो बोर्ड्स दो हज़ार चौबीस में देंगे उनके लिए है। लास्ट लेक्चर में जो हमने किया था वहां पर हम लोगों ने Electric Field के बारे में बातचीत करी थी। गॉट it guys? आज हम क्या करने वाले हैं, electric dipole के बारे में बात करेंगे। पूरे चैप्टर को हम कवर कर रहे होंगे बहुत अच्छे तरीके से, मजे भी आएंगे। आज क्या करेंगे, electric dipole के बारे में बात करेंगे। सर क्या आज हम लोग electric dipole का वन शॉट करने वाले हैं? सो यस गाइस, आज हम लोग electric dipole करेंगे। इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस नहीं करेंगे, क्योंकि क्या है ना, इस लेक्चर में तीन डेरिवेशंस है और तीनों डेरिवेशंस मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस है आपके बोर्ड्स के लिए। तो बहुत प्यार से देखना है डेरिवेशंस को और बहुत अच्छे तरीके से करना है। तो यार करते हैं क्लास को स्टार्ट फिर। अच्छा, उससे पहले यार नीचे डिस्क्रिप्शन में ना कम्युनिटी का लिंक है, उसका कोड वीके आर्मी है, ज्वाइन कर लेना, वहां पर इस क्लास के नोट्स मिल जाएंगे। बच्चों सबसे पहले पहले electric dipole होता क्या है? सबसे पहले पहले electric dipole होता क्या है सर आप ही बता दो। सो, एक पॉजिटिव चार्ज और एक नेगेटिव चार्ज अगर कुछ दूरी पर है, दूरी को मैंने टू एल मान लिया, ये प्लस क्यू है माइनस क्यू, साइन ऑपोजिट है, चार्जेस सेम, आइडेंटिकल चार्जेस है, मतलब आपका मैग्नीट्यूड बराबर है, साइन ऑपोजिट। इस सिस्टम को electric dipole बोलते हैं। अगर आपको डेफिनेशन लिखनी हो तो आप क्या लिखोगे? Electric dipole is a system of two equal and two equal and opposite charges separated by some distance.
Distance को मैं टू एल मान के चल रहा हूं। इस पूरे सिस्टम को electric dipole बोलते हैं। हमें डाइपोल क्यों पढ़ना है? हमें डाइपोल इसलिए पढ़ना है कि अलग अलग डाइपोल के एक्सिस पर हमें Electric Field फाइंड आउट करनी है। ठीक है, करते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले यार मैं आप सभी बच्चों को बता दूं, जो बच्चे यूट्यूब पर फ्री पढ़ रहे हैं वो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो बच्चे मेरे साथ personalised one on one paid batch में जुड़ना चाहते हैं तो उस पेड बैच का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आपको कोड वीके आर्मी यूज करना है, ठीक है ना। मेरा एक बैच है, ठीक है ना, अशोका बैच, आप इसमें आ सकते हो, बहुत मिनिमल प्राइसिंग पर है, सभी सब्जेक्ट्स मिला के अभी ट्वेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है यार, तो आप लोगों को और बढ़िया फायदा मिलेगा, ठीक है ना। और नीचे Unacademy स्कॉलरशिप टेस्ट का लिंक है, अगर आपने वो स्कॉलरशिप टेस्ट दे दिया तो उससे आप और ज्यादा ऑफ करा सकते हो अपने लिए। और अगर कोई बच्चा जेई और नीट का सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है तो उसको सीबीएसई का सब्सक्रिप्शन फ्री, सिर्फ और सिर्फ वीके आर्मी यूज कोड करके। ये भाई बहुत एक बढ़िया मौका है, तो इस मौके को हाथ से मत गवाओ। My dear students, electric dipole is a system of two equal and opposite charges separated by some distance. बात तो सही है यार, plus Q minus Q two L दूरी से सेपरेट हो रखा है, बिल्कुल ठीक बात है। अगला कॉन्सेप्ट क्या आएगा भाई? Electric dipole moment. क्या बच्चों, इसी के अंदर आता है Electric dipole moment. सर ये Electric dipole moment क्या है? इसको P से डिनोट करते हैं, इसको P से डिनोट करते हैं बच्चे। It is the product of magnitude of charge, any charge, and separation between them. क्या मेरी बात समझ में आ रही? दोनों चार्जेस में से किसी भी एक चार्ज का मैग्नीट्यूड और दोनों के बीच में सेपरेशन, माने टू एल। यानी P किसके बराबर हो गया बच्चा? Q into two L. आप देख पा रहे होगे मैंने यहां पर वेक्टर क्वांटिटी लगाया, मैंने यहां पर इसके ऊपर वेक्टर लगाया, वेक्टर का सिंबल। कारण कारण यह कि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है और अगर वेक्टर है तो डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन जरूर होता होगा, ये आप केमिस्ट्री में भी पढ़ते हैं। तो याद रखना बच्चों, यहां पर मैं लिखवा दे रहा हूं, direction of dipole moment is always from negative to positive. याद रखना, direction of dipole moment is always from negative to positive. यानी कि इस केस में ये है डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन, इस केस में ये है डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन। क्या मेरी बात समझ में आ रही? सर डाइपोल क्या होता है? डाइपोल एक सिस्टम होता है दो इक्वल एंड अपोजिट चार्जेस का कुछ दूरी पर रखे हुए। बिल्कुल सही बात। सर Electric dipole मोमेंट क्या होता है? ये एक आपका कोई भी एक चार्ज ले लो, उसका मल्टीप्लाई कर दो उन दोनों चार्जेस के बीच की दूरी से, तो उसको बोलते हैं Electric dipole मोमेंट। डायरेक्शन हमेशा नेगेटिव टू पॉजिटिव होती है। यूनिट क्या होगा इसका? इसका यूनिट क्या होगा भाई? चार्ज मानी कूलम्ब और लेंथ है मतलब मीटर, तो यूनिट क्या हो गया भाई? Coulomb metre. Centimetre नहीं है ये, कूलम्ब मीटर है भैया। क्या है ये? Coulomb metre. बात तो सही, बात तो बिल्कुल सही। I hope this is very clear. अगर मैं आगे चलूं बच्चे, अगर मैं आगे चलूं तो आगे बहुत कुछ और है, जैसे कि क्या, जैसे मेन मुद्दे पे आते हैं यार, electric field, electric field due to an electric dipole. इस Electric dipole की वजह से मुझे Electric Field चाहिए। पहला, at an axial point, at an axial point बच्चा, पहला एट एन एक्सियल पॉइंट मतलब एक्सियल पॉइंट पर, मतलब कैसा? Minus Q plus Q, centre है भाई जी सर, पी पॉइंट लिया मैंने सेंटर से, मतलब एक्सियल पॉइंट का मतलब समझते हो, मतलब डाइपोल के एक्सिस पर, ये देखो ये डाइपोल मोमेंट है इस डायरेक्शन में, इसी के एक्सिस पर जहां पर डाइपोल रखा है उसी के एक्सिस पर मुझे Electric Field चाहिए। डेरिवेशन आएगा, जिस पॉइंट पे निकालते हैं उस पॉइंट को हमेशा सेंटर से आर दूरी लेते हैं, याद रखना, उस पॉइंट को हमेशा सेंटर से आर दूरी लेते हैं। तो अगर आप ध्यान से देखोगे, ये ए बोल रहा हूं, ये बी बोल रहा हूं, ये सेंटर ऑफ डाइपोल है भाई, तो ये एल है और ये भी कितना है, एल है। एक बात बताओ, ये आर और उसके साथ ये एल जुड़ गया तो ये कितना हो गया भाई? ये आर प्लस एल हो गया कि नहीं हो गया? ये आर ये एल, तो ये क्या हो गया भैया? आर प्लस एल हो गया कि नहीं हो गया? क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या ये आर प्लस एल हो गया? यस सर, बिल्कुल हो गया, सही है, सही है। ये आर ये एल, तो ये छोटा क्या हो गया? आर माइनस एल, तो ये क्या हो गया भाई? ये वाला क्या हो गया? आर माइनस एल, तभी तो R minus L plus L is R.
तो इसका मतलब यार एक बात बताओ, ये जो ए वाला है इसकी वजह से Electric Field इस डायरेक्शन में, ये जो ए वाला है इसकी वजह से Electric Field इस डायरेक्शन में, भाई ई है, है ना, सही कह रहा हूं, सही। और बी वाले माइनस चार्ज की वजह से वो अट्रैक्ट करेगा ई बी, ये भी ठीक है यार, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। राइट साइड को प्लस are cap मान रहा हूं तो इसको लेफ्ट माइनस are cap मान रहा हूं, वो आपको पता है ऑलरेडी, इतने सारे लेक्चर्स अगर आप मेरे फॉलो करें नहीं करें या तो आप सर्च कर सकते हो, जैसे electric charges and field lecture one Vinod Kumar, ऐसे करके लेक्चर टू विनोद कुमार बहल या विनोद कुमार सर, ठीक है। कॉन्सेप्ट देखो बच्चे, ई ए क्या होगा, के क्यू अपॉन ये दूरी आर माइनस एल का होल स्क्वायर, वेक्टर लगा दूंगा तो प्लस are cap मानी राइट साइड। सही है भैया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो सर ई बी क्या होगा, वेक्टर लगा दो, सेम है के क्यू, बस दूरी आर माइनस एल की जगह आर प्लस एल का होल स्क्वायर हो गया, minus R cap minus R cap. सही बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं? बिल्कुल सही बोल रहे हो सर, आप तो बिल्कुल सही बोल रहे हो। ये आपका ई ए हो गया और ये आपका ई बी हो गया। तो सर ई एक्सियल क्या होगा यार, ई एक्सियल क्या होगा, E A plus E B, है ना भाई। नेट Electric Field क्या होगा, दोनों Electric Field का वेक्टोरियल सम कर दो आप, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। I hope this is very clear, इसको याद रखो, यही से ले जाते हैं फिर सीधा, है ना, यही से ले जाते हैं, यहां से एक लाइन ऐसा सा ड्रॉ कर देते हैं। और अगर ऐसी बात है कि यार ई एक्सियल आपका E A plus E B है, तो इसको लिखो यहां पर ई ए की जगह K Q by R minus L का होल स्क्वायर are क्या, सही है, सही है, माइनस हो जाएगा ना ये तो, हाँ बिल्कुल सही बात है sir. So minus K Q by R plus L का होल स्क्वायर are क्या, या यू कह दो भैया के क्यू कॉमन ले लो, one by R minus L का whole square minus one by R plus L का होल स्क्वायर are cap, ये ई एक्सियल है। वेक्टोरियल साइन हटा दूंगा तो आर कैप हटा दो, बात ही खत्म हो गई, मानी के क्यू L C M मारो भाई, क्रॉस मल्टीप्लाई होता है हमेशा, आर प्लस एल का whole square minus R minus L का होल स्क्वायर, क्रॉस मल्टीप्लाई होता है हमेशा, हटा दो आप इसको, divided by divided by divided by A minus B का होल स्क्वायर, ए प्लस बी का whole square, so A square minus B square का होल स्क्वायर। कारण कारण because A minus B into A plus B क्या होता है भाई, A square minus B square. अब दोनों का होल स्क्वायर था तो होल स्क्वायर ले लिया मैंने, सही है। अब यहां तक वेक्टोरियल था, देखो ध्यान से देखना, यहां तक वेक्टर लगा रहा था, अभी वेक्टर हटाया, वेक्टर हटाने का मानी यार क्या हटा दो, बात ही खत्म हो गई, आसानी से हो जाएगा, ठीक है ना, सिंपल सी बात है भैया। यस सर, यस सर, सही है, कोनो प्रॉब्लम तो नहीं है। थोड़ा सा छोटा कर दूं इसको, छोटा सा करने के पीछे इसका क्या है कि सारा इसी एक पेज पे एडजस्ट हो जाएगा ना, हाँ ज्यादा नहीं, थोड़ा सा, सही। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया आपको? तो दोबारा ले लो फिर आप भाई, ई एक्सियल बराबर क्या कर सकता हूं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोल दो, A square plus B square plus two A B minus, देखो A square plus B square था, माइनस आ गया आगे तो minus B square, minus two A B आता, आगे माइनस तो plus two A B, divided by बच्चा R square minus L square का होल स्क्वायर। याद रखो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट गया, एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कट गया, आपको क्या मिला, ई एक्सियल बराबर two R L two R L मानी four R L divided by R square minus L square का whole square, R square minus L square का होल स्क्वायर, ठीक है ना। और देखो भाई, अच्छा क्यू भी तो था, के क्यू भी तो था, हाँ के क्यू को तो भूल ही गया बिल्कुल, हाँ के क्यू भी लिख लेना भाई, गलती से के क्यू हमने लिखा ही नहीं। सो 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 K Q four R L, सही है, हाँ सर। और चीज देखो, फोर आर एल को क्या आप ऐसा लिख सकते हो, two L into two R, भाई two into two four R L, बात तो एक ही है, स्प्लिट मार दो इसको, कैसे, K Q four R L की जगह टू एल और टू are, ये भी ठीक है, divided by R square minus L square का होल स्क्वायर। अभी पिछले पेज पे आपने बोला कि सर P बराबर Q into two L, sir P बराबर Q into two L, because P is equals to Q into two L, तो आपका हो जाएगा E axial बराबर इसकी जगह P हो जाएगा, so K P into two R by R square minus L square का होल स्क्वायर, सही है। और I can say that E axial is equals to two K P R by R square minus L square का होल स्क्वायर, और I can say that E axial is two K P R by R square minus L square का whole square by R square minus L square का होल स्क्वायर। ठीक है जी, ये तो आपका Electric Field का कॉन्सेप्ट आ गया भाई, ये तो आपका Electric Field का कॉन्सेप्ट आ गया बच्चे, थोड़ा ज्यादा ही छोटा हो गया अभी, ठीक है। बस इसमें एक चीज और करनी है हमें, पता है क्या, थोड़ा सा और छोटा कर दूं, हल्का सा हल्का सा, तुमको समझ आ ही जाएगा, है ना, ऐसा नहीं है कि समझ नहीं आएगा, समझ आ जाएगा। वहां पे थोड़ा सा मुझे लिखना है कुछ। अगर मैं आपको एक स्पेशल केस दे दूं कि यार मेरा जो डाइपोल है ना वो बड़ा छोटा है, मेरा जो डाइपोल है वो काफी छोटा डाइपोल है, यानी for a very very short dipole. Recording देखना पड़ता है, कहीं ऐसा ना हो कि पता चले रिकॉर्डिंग पॉज है, मैं पढ़ाई जा रहा हूं पढ़ाई जा रहा हूं, बाद में पता चले आज मंडे का फास्ट है और <laughs> बगैर रिकॉर्डिंग के पढ़ा रहा हूं, है ना। एक बार ये रिकॉर्डिंग और चार्जिंग देखना बहुत ज्यादा जरूरी पड़ जाता है कई बार। हाँ, तो अब देखो भाई, for a short dipole, for a short dipole माने छोटे डाइपोल के लिए क्या होगा बच्चे, फॉर अ शॉर्ट डाइपोल, छोटे डाइपोल के लिए क्या होगा बेटा, आप ध्यान से देखो, छोटे डाइपोल के लिए क्या होगा बच्चे, आपका जो L है वो तो R से काफी छोटा होगा, तो L square का तो और भी ज्यादा छोटा हो जाएगा R square से। L तो R से काफी छोटा होगा, बट L square तो और ज्यादा छोटा हो जाएगा R square से। सही कह रहा हूं गलत कह रहा हूं? तो इसका मतलब सर, ओहो कुछ ना कुछ चलता ही रहता है मेरे स्टूडियो में, मतलब सामान थोड़ा कम ही करना पड़ेगा। इसका मतलब मैं L square को क्या कर दूंगा भाई, नेग्लिजिबल कर दूंगा, मतलब डाइपोल बहुत ज्यादा छोटा हो गया, सही है। तो L square को खत्म करो, तो E axial तब क्या रह जाएगा मेरे पास, two K P R by R square का होल स्क्वायर, भाई खत्म हो जाएगा ना वो तो। सो ई एक्सियल बराबर two K P by R की पावर थ्री, क्योंकि एक आर से एक आर कट जाएगा।
किसके लिए? यदि नॉर्मल डाइपोल है तो ये two K P R by R square minus L square का होल स्क्वायर, और अगर शॉर्ट डाइपोल है तो ये two K P by R cube, और अगर शॉर्ट डाइपोल है तो two K P by R cube. I hope this is very very and very clear to you all बच्चों। मेरे हिसाब से तो ये बिल्कुल क्लियर है, मेरे हिसाब से तो इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। हाँ जी बच्चों, सही कह रहा हूं ना मैं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आइए आगे चलते हैं, आइए आगे चलते हैं। नोट डाउन कर लो एक बार, इसको नोट डाउन करना है तो फिर आगे बढ़ाता हूं। इसको नोट डाउन करना है तो नोट डाउन कर लो, फिर आगे बढ़ाता हूं। थोड़ी सी लाइट भी इंक्रीज हो गई ना, पहले लाइट एक लाइट बंद हो रखी थी। अब कर लेते हैं बच्चों electric field due to an electric dipole. अब एट एन एक्सियल पॉइंट तो कर लिया मैंने, तो अब सेकंड में at an equatorial point, at an axial point, at an equatorial point. आज हम लोग इसमें दो डेरिवेशन करेंगे, पहली वाली और दूसरी वाली। पार्ट टू में तीसरी डेरिवेशन और क्वेश्चंस कर लेंगे बहुत सारे। मुझे लगता है कि ये ज्यादा बेटर रहेगा, आधे घंटे के आसपास का ये लेक्चर हो जाएगा और फिर बाकी। So electric field due to an electric dipole at an axial line तो मैंने कर दिया भाई। अब मैं क्या करूंगा, इक्वेटोरियल लाइन। भाई इक्वेटोरियल का मतलब क्या होता है? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है बच्चा, क्या होता है? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बेटा। एट एन इक्वेटोरियल पॉइंट मतलब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर में क्या करूंगा? कुछ नहीं, माइनस क्यू ले लो, प्लस क्यू ले लो, माइनस क्यू ले लो, प्लस क्यू ले लो। ये सेंटर है, ये सेंटर है, यहां से सेंटर से तो आर दूरी होगा भाई, सेंटर से तो आर दूरी होगा बच्चे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? हाँ सर। तो ये एल हो गया और ये भी एल हो गया, तो ये एल हो गया और ये भी एल हो गया, ये भी सही है।
ये क्या करेगा, ये ए पॉइंट है, इसकी वजह से Electric Field इस डायरेक्शन में भाई ई ए, ठीक है ना। और ये बी पॉइंट की वजह से Electric Field की डायरेक्शन ये रही ई बी, सही है। इसकी वजह से ये रहा ई ए और इसकी वजह से ये रही ई बी, इसकी वजह से ये रही ई बी। थोड़ा नीचे करता हूं, उसकी वजह से ई ए और इसकी वजह से E B. I hope this is very clear बच्चा। ये ई हो गया और ये ई बी हो गया। तो इस ई ए का यहां पर कंपोनेंट ब्रेक होगा? जी सर होगा, बिल्कुल होगा। अगर ये थीटा है, ये भी थीटा है, तो ये ई ए का क्या होगा, ई ए साइन थीटा, और इस डायरेक्शन में ई ए कॉस थीटा, ये भी सही है यार, ई ए कॉस थीटा। और इस ई बी का भी कंपोनेंट ब्रेक होगा एक इस डायरेक्शन में, वाई टी ले लो ज्यादा बेटर, एक इस डायरेक्शन में ई बी कॉस थीटा, क्योंकि ये थीटा तो ये भी थीटा है ना, और ये थीटा तो ये भी थीटा, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स। और एक Electric Field इस डायरेक्शन में which is E B sine theta. बहुत सारे बच्चों को ये लग रहा है कि सर डायग्राम में तो खिचड़ी बच गई, दोबारा बना दो एक बार, दोबारा बना देते, कोई बात नहीं, डायग्राम को एक बार दोबारा बना देते हैं, ठीक है ना। दोबारा देख लो एक बार, बड़ा देख लो, बड़ा मतलब मैं I will be I let it be this only, मैं एक बार बड़ा बनाता हूं फिर मिटा दूंगा। ये आपका माइनस क्यू है, ये प्लस क्यू है, ये सेंटर पॉइंट है, सेंटर से ये दूरी आर है भाई। इसकी वजह से Electric Field ये रही ई ए और इसकी वजह से ये रही Electric Field ई बी। हमने कहा कंपोनेंट ब्रेक कर दो, ये थीटा ये थीटा, इसकी वजह से एक कंपोनेंट इधर एक कंपोनेंट इधर। अगर ये थीटा है तो ये वाला भी थीटा, और ये थीटा है तो ये वाला भी थीटा। तो ए वाले की वजह से तो ये रहा ई ए कॉस थीटा और ऊपर में ई ए साइन थीटा, ये भी सही है। और बी वाले की वजह से इस डायरेक्शन में ई बी कॉस थीटा और इस डायरेक्शन में बच्चा E B sine theta. Sir ये आर है, ये एल है, तो क्या जो ये वाला लेंथ है पाइथागोरस से under root R square plus L square नहीं हो जाएगा? अब तो डायग्राम भी बड़ा बना दिया, अब तो तुम्हें दिखाई दे रहा होगा, है ना बच्चों? तो यहां लिख दे रहा हूं मैं इसको भी, क्योंकि बड़े वाला डायग्राम अभी मैं मिटाने वाला हूं। Under root R square plus L square. भाई पॉज करके एक बार डायग्राम बना लो तुम लोग, क्योंकि मुझे जगह मिल जाएगी ना, मैं डायग्राम इरेज कर लूंगा आपका। सही।
हाँ जी, तो आप एक बात बताओ भाई, ये जो ई ए है ये है कितना? वेक्टोरियल देखना पड़ेगा ना भाई, बिल्कुल सही बात है। फिलहाल तो नॉर्मली ही देख लो, ठीक है ना, डायरेक्शन हम बाद में देख लेंगे। चाहे ई ए बोल दो चाहे ई बी बोल दो, एक ही बात है। कितना? के क्यू बाय दूरी क्या है, R square plus L square का होल स्क्वायर का रूट, ठीक है ना, ऐसा स्क्वायर से रूट तो कट ही जाएगा। तो चाहे आप ई ए ले लो चाहे आप ई बी ले लो, वो आ जाएगा K Q by R square plus L square. सही है बच्चों, क्या आ जाएगा? K Q by R square plus L square. यार एक बात बताओ, ई ए साइन थीटा क्या ई बी साइन थीटा के बराबर नहीं हो जाएगा? अरे यार एक बात बताओ, जब ई ए ई बी के बराबर है तो साइन थीटा मल्टीप्लाई कर दो, फर्क क्या रह गया, दोनों भी बराबर हो गए, सही है? हाँ सर, तो E A sine theta E B sine theta के बराबर हो गया। इसका मतलब सर, इसका मतलब सर आपका कैंसल आउट। कैसे? इक्वल एंड अपोजिट। मतलब भाई एक बात बताओ, ये ऊपर ये नीचे कैंसिल आउट हो गए भाई, ऊपर दस नीचे दस, वेक्टोरियली तो माइनस हो ही गया, कैंसिल आउट हो गए कि नहीं हो गए? सही। Also E A cos theta बराबर ई बी कॉस थीटा, सही है। ये क्या हो जाएगा? एड्स अप, क्योंकि ये सेम डायरेक्शन में है, because in same direction, because in same direction बच्चा, ये ऐड हो गया। तो ई नेट क्या हो गया भाई, ई इक्वेटोरियल हुआ क्या? E A cos theta plus E B cos theta, और I can say normally two E cos theta, और I can say normally two E cos theta, और ई की वैल्यू हमारे पास ऑलरेडी है ही। बट यहां से आप ना एक बारी एक बारी आप यहां से कॉस थीटा की वैल्यू निकाल लो। क्या? Base L hypotenuse root L square plus L square, Base L upon hypotenuse root L square plus R square, upon hypotenuse root L square plus R square, सही है। तो सर ई इक्वेटोरियल क्या रहा फिर? सर ई इक्वेटोरियल रहा टू, ई की जगह K Q by R square plus L square into cos theta, into cos theta, और I can say two K Q by R square plus L square. अच्छा कॉस थीटा की जगह क्या हो जाएगा भाई? Base upon hypotenuse L by root L square plus R square, L by root L square plus R square. एक बात बताऊं, रूट मानी आधा पावर, रूट मानी पावर आधा, सही है, रूट माने पावर आधा। एक बात बताऊं, टू क्यू इंटू एल तो पी होता है, अभी तो बताया पी बराबर क्यू इंटू टू एल, तो क्या मैं इसको ऐसे नहीं लिख सकता, के पी बाय पावर एक, पावर आधा, एक प्लस आधा तीन बटा दो, एल सी एम लेके R square plus L square की power three by two, R square plus L square की पावर थ्री बाई टू। तो मेरा ई इक्वेटोरियल कितना आ गया भाई? इतना। किसकी वजह से? बड़े डायपोल की वजह से। बड़े डायपोल की वजह से मेरा ई इक्वेटोरियल कितना आ गया? K P by R square plus L square की पावर थ्री बाई टू। सही बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं? बिल्कुल सही बोल रहा हूं सर, इसमें गलत क्या बात है, सही है। एक बार नोट डाउन कर लो अगर आपने नोट नहीं किया हो तो, स्क्रीनशॉट लेना हो तो, वैसे स्क्रीनशॉट के लिए मैं बोलता नहीं, नोट डाउन कर सकते हो आप लोग, है ना, सही है। सो ई एक्सियल क्या हो गया भाई? K P by R square plus L square की power three by E E equatorial, sorry. तो ई इक्वेटोरियल क्या हो गया भाई? K P by R square plus L square की पावर थ्री बाई टू। अब एक बारी वेरी शॉर्ट डायपोल की बात कर ले बच्चे, एक बारी वेरी शॉर्ट डायपोल की बात कर ले बेटा, बिल्कुल कर सकते हैं सर। तो वेरी शॉर्ट डायपोल के लिए बच्चे फिर वही बात हो गई, L square is very very less than less than R square, तो इसको नेग्लिजिबल मान लूंगा मैं, और जब ये नेग्लिजिबल हो जाएगा तो मेरा ई इक्वेटोरियल क्या हो जाएगा बच्चा?
K P by R square की पावर थ्री बाई टू, क्योंकि एल स्क्वायर तो जीरो हो गया, टू से टू कटा, ये क्या बचा K P by R cube. ठीक बोल रहा हूं या गलत बोल रहा हूं? क्या मैं सही बोल रहा हूं? मैं कुछ गलत तो नहीं बोल रहा? तो मेरे पास ई इक्वेटोरियल क्या बच गया, केपी बाय are. मेरे पास ई इक्वेटोरियल क्या बच गया बच्चे, केपी बाय are cube. अब मैं आपको एक और चीज बता रहा हूं, पता है, for a very short dipole, for a very short dipole E axial बराबर two K P by R cube and E equatorial बराबर केपी बाय are cube. तो क्या मैं ऐसा नहीं कह सकता from first and second E axial बराबर ट्वाइस ऑफ ई इक्वेटोरियल? क्या मैं ऐसा नहीं बोल सकता भाई कि सर ई एक्सियल बराबर twice of E equatorial? That's it. Please एक बार नोट डाउन कर लो इसको, प्लीज एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए आप लोग। सो बच्चा पार्टी, आज मैं आप लोगों ने क्या क्या किया भाई? Electric dipole क्या होता है हमने कर लिया, electric field due to an electric dipole क्या भाई एक्सियल पॉइंट पर क्या होता है वो करवा दिया, उसके बाद इक्वेटोरियल पॉइंट पर क्या होता है और दोनों का रिलेशन क्या होता है। बेटा फिर से कहूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है बच्चा, वीके आर्मी कोड यूज करना है, आप मेरे साथ पेड बैच में आ सकते हैं, आप मेरे साथ पेड बैच में आ सकते हैं, बहुत नॉमिनल। अगर खाली खाली फिजिक्स पढ़नी है बच्चा तो साढ़े सत्रह सौ में से बीस परसेंट माइनस कर दो भाई, और अगर पीसीएम या पीसीबी या पीसीएमबी पढ़ना है तो उस केस में बच्चे साढ़े चार हजार में से बीस परसेंट माइनस कर दो, है ना। माने ये कुछ थर्टीन हंड्रेड समथिंग के आसपास पड़ेगी अप्रोक्सीमेटली, और ये कुछ साढ़े तीन हजार के आसपास पड़ेगा अप्रोक्सीमेटली, ठीक है ना। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वीके आर्मी कोड आप यूज कर लो। I hope ये क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, लाइक जरूर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये क्लास कैसे लगी। आपसे अगली क्लास में मुलाकात करूंगा जहां पर आपको पढ़ाऊंगा torque due to an electric dipole when placed in an electric field और उसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन। आज की इस क्लास को यहीं पर समाप्त कर रहे होंगे बच्चों, मिलूंगा आपसे आप ही की अगली क्लास में। ऑल the very best बच्चों, bye guys, bye all and yes, जय हिंद।